हैलो एवरिवन आज आपणे जोई सु ए ट्रिपली सब्जेक्ट नी अंदर युणीट नंबर थ्री जे छे ओके हैने अंदर आपणे जोई होतु इंडक्षन मोटर पर काई टाइप ने जोई है थी थ्री फेस इंडक्षन मोटर स्कुरिल केज एन स्लिपरिंग टाइप यह दोनों हमने देखे थे आज हम देखेंगे सिंगल फेस इंडक्षन मोटर यह जो पॉपिलर है उसी तरह से यह सिंगल फेस इंडक्षन मोटर जो है वह भी बहुत ज्यादा पॉपिलर है तो यह टॉपिक जो है वह एक्चुली लेकिन यह जो ऐसा नहीं पुछा जाता कि पर सिंगल फेस इंडेक्स और मॉटर समझाओ उसमें भी बहुत सारे टाइप है फोर टाइप की मॉटर आती है रहे तो उसमें से दो जो टाइप है वह एक्जाम में आये हुए है तो उसके बारे में हम देखेंगे वन बाई वन दे तो यहाँ पे एक सिंपल सा लिखा देखो ओछा होसपावर रेटिंग माटे खास उप्योग मालेवा माहँ जाने तो इस वी रिख्याइल धी लेज होसपावर रेटिंग्स और इन सिंगल फेस इंडेक्शन मॉटर इस प्रिफर एस कंपरेड टू दी थ्री फेस हुआ माटे पाव पराई चाहें सो सिंगल फेस इंडेक्शन मोटर है तो वह सिंगल फेस पे मतलब वरन करती है तो उसकी वज़े से क्या होता है इंडस्ट्री के अंदर तो यूज होता है लेकिन हमारे घर के जो एक्विपमेंट होते है उसको चलाने के लिए यूज होते है बहुत सरह हमें पता भी नहीं है कहां पर यूज होता है हम पढ़ेंगे तब आपको पते चलेगा यहां पर भी यूज होते हैं हम मुश्ट्री यूज करते ही है डेली लाइफ में तो यहां पर एक दो टॉपिक्स सिंपल सा दिये हुआ है वह मैं आपको स्वाट में समझात देखो single face motor सा माटे स्वाचालित नथी मिस्वाइ single face inductor motor is not self-starting मतलब एनी जाते स्टार्ट ठाती नथी एन्दो मतलब के एक और धक्क्व मार्वानी जरूर परे चैंगे एक पर धक्क्व मार्यों अन्ने जो रोटो फर्वा लागी गयो पछी आपने यहने कोई जरूर ना बावाबर चे केम काया के एग सेर्फ स्टार्टिंग ना थी कारान सुछे तो मिल्वाइटिंग मेंगनेटिक फील के फर्तु चुंबक्य अक्षेत्रा अब यह क्या रहे उत्पन थाई चे तो रोटेटिंग मेंगनेटिक फील जो है वह थ्री-फेस सप्लाई या तक टू-फ तो उसके अंदर वो जन एठ होती है रॉट कर इफफच वाइननिंग जो होती है उसको हम जब थ्री-फेस हिसम देंगे या तो वाइन इंग होती है तो उसको हम प्लेटिंग का हमने देखा ही है ईंकर एक ठिएरिंग के अंदर कैपसिटर यूज करके स्प्लीट कर देते राइट तो उसमें भी जो है रोटेटिंग मैगनेटिक फिल जन्रेट होती है बट सिंगल फेज वैंडिंग को हम जब सिंगल फेज एसी सप्लाइब देंगे तो क्या जन्रेट हो फिल तो जन्रेट होगी मैगनेटिक फिल लेकिन rotating type की नहीं होगी कौन सी टाइप की होती है alternating type की होती है पता चला है तो three phase या two phase winding जो है उसको हम three phase supply या two phase supply देंगे तब rotating magnetic field मतलब फर्तु चुम्बक्यक सेत्रा पुछपन थासे बराबाचे परन्तु जिहारे आपने सिंगल फेस वाइंडिंग ने सिंगल फेस एसी सप्लाई आपेसु त्यारे अल्टनेटिंग टाइप नू मेंगनेटिक फिल जेचे ये जन्नित थासे रोटेटिंग वाड़ू ना थासे बराबाचे एना कारणे ए पोतेस टार्ट थाती नथी एकले एना केवाई चे स्वचाली नथी सेब स्टार्टिंग नथी बराबाचे तो ये लख्यू पढ़ परन्तु जो सिंगल फेस इंडेक्शन मोटर ना रोटर ने चालू करती वकते कोई पड़ एक डिसामा धक्को मारवा मा आवे तो रोटर टू फिल रोटेटिंग थियरी आद थियरी ना प्रमाने तेट डिसामा फरवानू चालू डाग से बराबार मैं तमने आगरपन क्या को पर चलेट फील रितेए ज़स्टार्टिंग ना थि मतलब अने आपने एक डख्वा मार वाने जरू पड़े जरू पड़े येने स्टार्ट करवाने जरू पड़े बावह न है एक वार स्टार्ट नह आप इस दो आपड़े पच्छी ए ऑटोमेंटिकली फर्त्तू रेस तो यहां पर और एक लिख्खा है कि स्प्लीट फेजिंग ती सिंगल फेस इंड़क्षन मोटर के वरी ते चालू थाई सके तो यह इतना इंपोर्टन है नहीं लेकिन स्प्लीट फेसिंग वाला जो टॉपिक है वो हमने एक तेरी में डिसकस किया था और हमें पता है कि एक सिंगल फेस वन फेस जो सप्लाई आता है वह वन फेस को श्प्लीट करेंगे ब्लब यह बग में वेच्छी तो तो फेस थे जो चैसे आपने टू फेस वायंडिंग ने आपने आपी सुख तो एक रोटेटिंग मेंगनेटिक तिल जन्रत्त से यह आपने जोडी ने तेने सिंगल फेज सप्लाय आप फेढ बराबाचे यह उत्थे उन्हें टो अपड़्य उत्ज में सिंगल फेज सप्लाय आप फेढ ऊधिए आक यह उत्थे उन्हें जो मतलब जो दूसरी जो वाइनिंग होती है उसके सीरीज में रजिस्टन्स और कैपसिटर जो है वो लगाया जाता है करण सो असे वाइनिंग इंफ मनलब के अजे में वाइनिंग नहीं ऑनगे वाइनिंगन घ्रीट माते जिए ठेकशन प्रहा पसात अब शें वहाद हो खोंडां के तो बंसे न الإंति – Le Nork कि आने स्प्लिट फेजिंग कहा है जे बराबा जे ब्या भागमा में चाहिए से आम ब्या प्रवा एक बीजा थे आसरे नेवू डिक्री नो खुनों बनावे तेवरी ते मड़े छे जे टू फेज प्रवा जेम वद्ते छे राइट एक दूसरे जो दोनों जो है करन जो पास ह होता है दोनों वाइंडिंग में से वह कितने डिक्री पर होता है 90 डिक्री पर राइट तो वही टू फेस की तरह वह काम करेंगे तो उसकी वजह से हमें रोटेटिंग मेंगनेटिक फिल्ट जो है वह यहां पर मिलेगी कोई और जो रोटर है वह एक डारेक्शन में घुमने लगेगी बाद में हम क्या कर सकते हैं देखो यहां लिखा है पचीती बेह माती एक वाइंडिंग नों सप्प्लाई कापी नाख वामा तो पर रोटर फरवानू चालू राखे चे ओके सो सवक्रुतम एक वार रोटर फरवानू स्टार्ट थे गेव त्यार पच्छी आपड खाली समझ वानू अपना है अब पर एक्जाम माते बहुत आम भी नथी सिंगल फेस इंडेक्शन मॉटर ना प्रकार हो टाइप स्वाप सिंगल फेस इंडेक्शन मॉटर सो बेसिकली जो है ना वो फो टाइट किया ती है पहली है वो है सेड़ेट पॉल कि दूसरी है प्रत प्रती रो दख स्टार्ट इंडेक्शं रं प्रकार एंगर्ड इंग्लेश मां बुल होग तो प्रती रो दख मतलब रजिस्टन्स तो resistance start induction run type third है capacitor start induction run type and fourth है capacitor start capacitor run type तो one by one हम देखने की try करते हैं यहाँ पर पहले हम यहाँ पर देखेंगे यह sadded pole के बारे में तो यह अभी तक exam में तो आई नहीं है लेकिन आ भी सकते तो देखो यहाँ पर लिखा है sadded pole type induction motor तो यहाँ पर क्या दिया है यह जो induction motor है उसके लिए कैसा जो construction है stator and rotor का वो दिया है यहाँ पर तो यहाँ पर यह जो starter है sorry stator जो है यह stator के उपर अंदर के side पर क्या होता है पोल होते हैं यहाँ पर कितने पोल बता गया है देखो one two three and four पोल है राइट और यह जो figure है यहाँ पर देखो यह दो पोल बता गया है तो यहाँ पर लिखा भी है देखो चार पोल नी सेड़ेड मॉल मोटर अन्य आसुचे बैब पोल सेड़ेड पोल मोटर राइट कि आज है मॉल लेको जो परस्वाव जे यह पोल आवसे प्रिंटिंग में स्टिक चे तो ऐसे पोल होते है स्टेटर के अंदर अब होता क्या है वो देखो वो इंपोर्टन है यह जो लाइन है वो दिखाई नहीं देती है देखो यह आप बता दाओ पोल ना छेड़ा थी 30 भाग पर कापो मुकिने बराबर के सामपर जो दियां थी पोल ना छेड़ा थी 30 भाग पर काप पापो बंखे नहीं आएक अखो पोल छे एनो थरण पारमुटला वे यह तीजो बंख चे तांबा नी एक सेडेट रिंग मुक्वा मां आओ छे बराबर चे आड लिट Armor zfred देखला या रिंग लखा नाया फ्रक्रको पर सेड़िंग मनल तांब नी एक शेड़िंग मुफः मां आओ जह साना उपर जह पॉल छे सेद Plug बग पर काप मुक्वाम आवे छे आने जे नानो बग आवे छे तेना पज्जों छे यह अपर बतावी छे जुआ बद्धिरी बाजू चार पोल जे ने तो चाराव से आरे ते आजू ओके और यह जो पोल होते हैं ना पोल के उपर क्या होता है वाइंडिंग होती है ओके मतला गुचलू हो ऊई चे है कि यहां पर यह बता गया यह जो साइट पर दिखाए दे रहा न वह तो यह जो है वह एक वाइंडिंग है कि चलो तो हम आगे देखते हैं यहां पर क्या होता है देखो लिखा है मौटर मां बे के चार पॉल होई छे अने बद्धा वाइनिंग स्रैनी मां जोड़ी ने तेने सप्लाइ साथे चोड़ा मां आए जे बराबाए इस तो याप फॉरे जो पॉल होते है और जो सारी सबी जो वाइनिंग जो है उसको सीरीज में कनेक्ट करके उसको किसके साथ किनेक किया जाता है supply के साथ अब रोटर जो यह इस्टेटर की बात हो गई दूसरा जो पाठ है रोटर वो जो गुमता है अंदर बीच में यह वाला है यह वाला यह जो रोटर है वो कौन सी टाइप की आती है squirrel cage type की जो है वो रोटर आती है उसमें क्या होता है तो देखो यहाँ पे silicon अथवा dynamo steel ना lamination पर बराबज़े silicon अथवा तो dynamo steel ना lamination पर खाचा पाड़ी okay slot किया जाता है जो laminated जो portion होता है पूरा यह silicon या dynamo steel का lamination जो होते है उसको इसके इंदर slot किये जाते है खाचा पाड़ी तामाना सडिया खोसी बनने बाजू थी तामानी रिंग थी slot करवा अच्छा रहे तो जो copper के जो है यहाँ पर slot के अंदर रोड जो है copper के वो अंदर रखे जाते है और उसको दूरों साइट से क्या करते है स्वाट करते है क्या यूज़ करके copper के रिंग यूज़ करके ते अल्डेड हमने इंडेक्शन मोटर और दूसरे मोटर में भी देखा था रोटेर का जो कंस्ट्रक्शन है वो उसी टाइप का होता है स्क्रेल के टाइप में तो यहाँ पर यह दो फिगर के बारे में तो हमने डिस्कस किया अब हम उसका जो principle है उसका जो मेन वर्किंग कैसे होता है ओके सैडेर पोल टाइप नीचे आपणी सिंगल फेस इंडेक्शन मोटर जे छे एक कारिया के विदे करें चे ए में जोगा में छापने तो जो अब फिगर ने अंदर रख्यों आप युच्छे समझवा जे हुच्छे स्वाट मां जारे पोल परना गुच्छरा माथी एसी प्रवापसा थाई छे मतलब जो पोल होता है उसके उपर क्या रख्या वाइंडिंग उसमें सी जब करन पास होगा एसी तब क्या होगा पोल के अंदर एक मैगनेटिक फिल्ट जननेट होगी ओके और पोल के उपर जो सेडिंग रिंग हमने रख्ये देखो यह टाइट की चोटे से बाग में सेडिंग रिंग रख्ये वो क्या हो जाएगी इंडक्ट हो जाएगी इंडक्टन्स हो जाएग राइट यहापर लिखा देखो पोल परनी सेडेट सेडिंग रिंग ने लिदे इ ज्ञादा होगा इंक्रीज होगा । तयार है ibama वीज प्रवहके प्रेरिट थाइछощे न किया होता है यह रिंग के अंदर किया होता है जो करन रहे वह इंड meditate vu होगा तो यहां पर लिख्खा भी है देखो यह प्रेश चहो यह जब PQ portion है उसमें जब करण क्या होता है देखो increase होता है P से Q तक जाता है तो क्या होता है उसके अंदर करण जो है रिंग के अंदर वो induce होता है ते थी पोलना रिंग वाला भाग मा चुम्बक्यों खेत्रों पैदा था से अग्धा फॉलग नो फ्लक्स सेड़ल भाग मा पैदा था से अखे अन्हां फ्लक्स नी यह खेके अनष बंग मांचे तो ब्लॉक्स जे मघ अंचे ल बाढनाズघल मांचेtaa जी झासुख है मोट्ट बाइब्लॉक्स जेएं ये anti खेये खेना आपड़ें के qk यांच बता वी Across, शारेट बाग ये लाकिछेinea लुझाओ बाग के वाई ना करो के वाई अंसरेट बाग के वाई बराबा चे तो यह एनी आज ये छे अक्स ते हसे क्या रेक जहरे आप पी क्यू पोसर्ट माटा प्रावाद करिए त्या निवाद अब क्या होगा देखो next के ज्यारे प्रावा घट प्रावा यू आर गाड़ा दर्मियन प्रावा नोब फेफार ओच्व थाएशे चुवाई रोहाबार अच्छा सेकर्ड है यह जो क्यू एन आर के बीच में है उसके अंदर जो है करन में जो चेंजी साते वह बहुत कम आते हैं उसकी वज़ों से क्य क्या होगा कि induced करण जो है bring के अंदर setting ring के अंदर वो बहुत कम हो एक जैसा जो फ्लक्स है वह स face loves office करन के अंदर जो इन्डियूश होता है वह बहुत कम होता है इसकी वज़र से उनिफ्रम जो फ्लक्स है वह वह फ्लक्स में यह यह एंटइर पोर पॉल के अंदर देखो ओज़की हौए और प्रेख जो अब में मिडियल में होगी है तो पहले कांप देखिए यहां पर थे अब थोड़ी लेप साइट यह सीफ्ट हुई लेकिन यहां पर आ गई अब देखो क्या होता है नेक्स्ट पोर्शन में यह आर्स पोर्शन लेते है तो यहां पर यह जो प्रवा है current वो क्या होता है कम होता है decrease होता है तो क्या होगा ओके तो जब यह current decrease होता है तो होता क्या है कि जो flux produce होता है न वो यह unsedded portion उसके अंदर बहुत कम होता है और यह sedded portion के अंदर जो है वो flux ज्यादा produce होता है तो तो केके जो X है वो जो है यह मिडल पे थी वहां से लेप साइट सीफिट होके कहां पहां पहाँ जाएगी यह सदेड पोर्शन में आजाएगी देखो यह जब यह करन यह पोर्शन में हो मतलब डिक्रीज हो रहा हो तब कि बात है उसका मतलब क्या हुआ यह आप ध्यान से देखो तो क्या पता चलता है कि flux की जो एक्सिस है यह जो अक्स है flux नी वह क्या होती है unsaidid portion मतलब कि यह जो है हमारा unsaidid portion से sadid portion की direction में क्या होती है shift होती है बराबर जे flux नी अक्स unsaidid भाग तरफ थी sadid भाग तरफ खसा चे बराबर जो प्रत्थम यह आती यह पची थोड़ी खसी ने वच्ची आवी त्यार पची यह unsaidid portion में आएगे बराबर चे इसका मतलब क्या हुआ इटले के flux जाने के anti clockwise दीशामा फर्तों न होई आने परिग्रामे रोटर आक इस सामा anti clockwise दीशामा फर्ते एना मतलब सुन थाई छे क्यों फ्लक्स आपने घडियान नी विरुद दीशामा फर्तों थाई एना कारणी जे रोटर छे यह आपनी anti clockwise डायरेक्शन मा फर्वा लाग से बराबर छे ख्यालावी ग्यों तो आर इते आ काम करे छे हम यहना फा सिंपल है मजबुत बांधोच है एक यह स्ट्रॉंग है एक्चुली उसका पूरा जो कॉंस्ट्रक्शन है न वह भी क्या है स्ट्रॉंग है सस्तिच है मतलब उसकी कॉष्ट कम है यह तो सिफ आपको याधी रखना है गैर फाइदा स्टार्टिंग टॉक ओच होच है स्टार्टिंग में जो टॉक चाहे न वो कम है तो जहां पर स्टार्टिंग में टॉक कम चाहिए ऐसी कोई application हो वहाँ पर यह यूज होती है कार्या अप्रटिंग समता ओची चमींज एफिसंसी भी कम है अतिभर्ग समता ओची चमींज जो ओवर्लोड जो है ना ओवर्लोड की capacity उसकी कम है और फरवा ने जीसा उल्टा भी सका दी ना थी मतलब उसको रोटेट करने जो डाइरेक्शन जो है ना होम उसको मुलब उपोजित में नहीं घुमा सकते के और उसका जो एप्लिकर्शन है उप्यों क्यों कहा कही जग्या थाई छे तो जहें लाइक हो चो जूँओ कि आ प्रकान नी मॉटर ओची समता माटे बनावा माँ अचे बराबर राइक टेबल पंखा रमक्रा हैडर टन टेबल टेप रेकोडर के सेड़ेड पॉल प्रकार नी योज थाई चे बराबर तो आज आपड़े आ विडियो ने अंदर सिंगल फेस इंडेक्शन मॉटर मां स्टार्टिंग मां क्यम रोटेटिंग मेंग्नेटिक फिल्ट जनरेट नधी तो अने क्यम ए सेल्फ स्टार्टिंग नाथी ए आपड़े जोई सिंबल रिजन ए आपना समझवा माटे जरूरी छे ने त्यार पची एनना जे प्रकार हो छे तेमा आजे प्रथम प्रकार छे सेड़ेड पॉल टाइप यह आपने जोई बाकी ना जे प्रकार हो छे आपने नेक्स्ट वीडियो मां जोईशू